कुछ स्लाइड दोबारा आ गया, कोई बात नहीं। अब share holder versus voting right, sorry share holder and उसके वोटिंग राइट। तो शेयर होल्डर इक्विटी किसको मिलेगा सर? इक्विटी शेयर होल्डर को। कहता है कि equity share holder, every member of company limited share holding equity share capital therein shall have right vote in respect of capital. मतलब कैपिटल जितना लिया है उसके अकॉर्डिंगली उसको वोटिंग राइट मिलेगा। एवरी रेजोल्यूशन प्लेस, चाहे स्पेशल रेजोल्यूशन हो चाहे ऑर्डिनरी रेजोल्यूशन हो, आपको वोटिंग राइट का अधिकार है। His voting right of a poll shall be आपका proportionate to his paid up capital. अगर पोल से होगा तो जितने नंबर ऑफ पेड अप, जितने परसेंटेज है उतनी वोटिंग मानी जाएगी इक्विटी share capital. और प्रेफरेंस शेयर होल्डर को वोटिंग राइट नहीं दिया जाता, प्रेफरेंस शेयर होल्डर को वोटिंग राइट नहीं दिया जाता, ठीक है। अब बहुत बहुत इंपॉर्टेंट सर, बाकी तो इस, वो भी इंपॉर्टेंट था, इसको भी मैं इंपॉर्टेंट बोलूंगा। कई नंबर ऑफ टाइम बायबैक पूछा जाता है। तो सबसे पहले बायबैक का मतलब क्या होता है हम ये समझ लेते हैं, है ना। बायबैक का मान लो ये कंपनी है और ये शेयर होल्डर है, और एक नहीं अनेकों शेयर होल्डर है, ये शेयर होल्डर एक नहीं अनेकों शेयर होल्डर, थोड़ा छोटा कर दे इसे क्योंकि बहुत सारे लेके आने हैं, ठीक है। बहुत सारे शेयर होल्डर हैं ये सभी। चलो इसका कलर भी चेंज कर देते हैं, इनको गोरा कर देते हैं थोड़ा सा। ये लो जी, ये शेयर होल्डर है, ठीक है। अब जो कंपनी है, कंपनी ने शेयर ये सारे इशू किए हुए हैं पहले से। नॉर्मली कंपनी इस शेयर्स को नहीं खरीद सकती। नॉर्मली लॉ कहता है भैया तुम आपने शेयर इशू करें, उसको खरीदोगे तो आपका share capital घट जाएगा और आपके बैलेंस शीट जो है उस बैलेंस शीट के अंदर अगर आपका share capital जीरो हो जाएगा खरीद खरीद के, तो फिर कैसे आप चलाओगे कंपनी बिना मालिक के। तो यहां पे ये बोला गया है, लेकिन कुछ एक प्रोविजन है जहां पे गवर्नमेंट ने अलाउड किया है। तो इनके शेयर्स को वापस से खरीद लेना, इनके शेयर्स को वापस से खरीद लेना, यानी ये शेयर होल्डर मान लेते हैं सभी को नहीं, अब हम मान लेते हैं कि मैंने इस वाले लाइन को बोला कि भैया तुम अपने शेयर, और ऐसा नहीं छीन लेंगे, बोला जाता है कि भैया तुम अपने शेयर बेच रहे हो, बोला जाता है हाँ बेच रहे हैं, चलो भाई इधर आ जाओ इधर आ जाओ। अब ये शेयर किसके पास आ गए सर? कंपनी के पास हो गए। अब मार्केट में कितने शेयर बचे हैं? इतने शेयर बचे हैं। तो जो मार्केट में से शेयर्स है हम खरीद लेते हैं, उसी को बोला जाता है buy back of shares. लेकिन इस शेयर्स को ऐसे नहीं खरीदना, लॉ ने मना किया था, लेकिन बोला चलो हम अलाउड तो कर रहे हैं, काफी सारे रूल स्ट्रिक्टली बनाएंगे। नंबर वन, पहले आप स्पेशल रेजोल्यूशन पास करो। नंबर दो, आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन आपका कमिट होना चाहिए। नंबर तीन, आपका debt equity ratio two is to one होना चाहिए। नंबर चार, आपको विद इन मतलब एक टाइम पीरियड के अंदर आपको सारे इंटीमेशन आरओसी को देना होगा, सेबी को देना होगा अगर आप लिस्टेड हो। नंबर पाँच, आपका शेयर्स जो होना चाहिए वो सात दिन के अंदर सारे फाइल को डिस्ट्रॉइड करना है। नंबर छः, एक साल तक, वन ईयर तक आप कोई फ्रेश इशू नहीं कर सकते एक्सेप्ट शॉप और ये। तो ये सारे प्रोविजन है कि ये सारे अगर आपने कंडीशन फुलफिल किए हैं तब आप बायबैक कर पाओगे, अगर नहीं करोगे तो आपका बायबैक वैलिड नहीं माना जाएगा। तो चलिए आइए देखते हैं क्या कहता है बायबैक। मैंने वैसे बायबैक समझा दिया है आपको। तो कहता है meaning purchase by a company of its own share other security is known as popularly as buyback. इसको बायबैक बोलते हैं of share, buyback of security बोलते हैं। It's referred to the buyback of company its own share, मतलब अपने शेयर खुद ही खरीद रही है बायबैक में। मेजरली है क्या क्या प्रोविजंस है, बहुत इंपॉर्टेंट है साहब ये प्रोविजन और यही आना चाहिए। देखिए कंडीशन क्या कहता है बायबैक का। बायबैक का कंडीशन 68 सेक्शन याद रखिएगा, पहले था 77 ए 1956 में, अब 68 हो गया है। A company can purchase its own share specific security where the buyback authorized by the article, अगर आर्टिकल आपको यानी एओ अगर आपको बोलता है तो करोगे। आ स्पेशल रेजोल्यूशन पास और एसआर पास होना चाहिए। और बायबैक साहब कितना कर सकते हैं, अगर बोर्ड ऑफ डायरेक्टर है तो 10% और इक्विटी शेयर होल्डर खुद बायबैक करवाना चाहती है मीटिंग में तो 25% पेड अप कैपिटल का, ठीक है। तो कहता है general meeting of the company authorized buyback, however the if buyback up to 10% paid up equity share capital reserve to the company, company के पास फ्री रिजर्व में से 10% कर सकती है। The board of director passing resolution, जो बीआर है बोर्ड रेजोल्यूशन पास करके कर सकती है। तो बायबैक कितने होंगे, 25 और 10। अगर बोर्ड ऑफ डायरेक्टर है तो 10% और शेयर होल्डर अगर पास करती है तो कितने परसेंट, 25%। आ जाइए सर, कहता है the amount of involve buyback not more than 25%, मतलब 25% से ज्यादा नहीं हो सकता। किसका sir, total paid up capital plus में रिजर्व एंड सरप्लस। इसका प्रॉपर इक्वेशन मैंने बायबैक वाले चैप्टर में करवाया हुआ है। जैसे कि क्या कहता है, paid up capital plus reserve and surplus. Paid up capital का मतलब बैलेंस शीट में equity share capital plus preference share capital और प्लस जितने फ्री रिजर्व है उसको ऐड कर लेंगे, उसका 25%। Further the buyback equity share limit 25% total paid up capital. यहां पे कुछ लिमिट को भी टेस्ट किया जाता है कि इससे हायर नहीं होना चाहिए, डेट इक्विटी रेशियो भी चेक करना पड़ता है, तो वो तो अकाउंट्स के अंदर देखा है। यहां पे सिर्फ थ्योरी में लिखना है कि 10% बोर्ड करेगा और 25% इक्विटी शेयर होल्डर कर देगा। और द कंपनी का डेट इक्विटी रेशियो होना चाहिए, वो क्या होना चाहिए after buyback, two is to one होना चाहिए। अगर debt equity ratio two is to one नहीं हुआ तो नहीं कर सकते। तो पहला देखो स्पेशल रेजोल्यूशन पास होना है, एओ परमिट करना चाहिए, 10% बोर्ड कर सकता है, 25% share capital कर सकता है, डेट का इक्विटी रेशियो two is to one होना चाहिए।
All share specific security buyback fully paid up होना चाहिए, ऐसा नहीं पार्टली पेड अप को कर दो आप, कौन सा होना चाहिए, फुल्ली पेड अप होना चाहिए। The buyback other specific listed stock exchange में must be according SEBI, SEBI के गाइडलाइंस के अकॉर्डिंग होना चाहिए अगर स्टॉक एक्सचेंज में लिस्टेड है तो, अदरवाइज आप अपने हिसाब से कर दीजिए। तो देखिए क्या क्या था, एसआर पास होना चाहिए बायबैक करने के लिए, 10% बोर्ड, 25% नॉर्मल, और इसके बाद आपका आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन आपको परमिट करना चाहिए बायबैक करने के लिए, और साथ के साथ फुल्ली पेड अप होना चाहिए और सेबी के रूल के हिसाब से होना चाहिए। तो काफी सारे पॉइंट्स है जो फटाफट कर लेंगे। अब सर बायबैक करोगे तो पैसा कहां से लाओगे, सोर्स कहां से होगा, सोर्स तो बोला गया कंपनी बायबैक करेगी, कुछ सोर्स है, इट्स फ्री रिजर्व से बायबैक कर सकती है, सिक्योरिटी प्रीमियम से बायबैक कर सकती है, the proceeds of shares other specific security, या कंपनी फ्रेश इशू से भी कर सकती है। फ्रेश इशू का मतलब है कंपनी और अदर क्लास का कर सकती है, अदर क्लास जैसे मेरे पास एक दस रुपए फेस वैल्यू वाला शेयर है और एक सौ रुपए फेस वैल्यू वाला शेयर है, तो ये वाला शेयर बायबैक करने के लिए मैं ये वाला शेयर इशू कर सकता हूं, तो अदर क्लास हो जाता है। तो यहां पे ये है, रिजर्व हो, सिक्योरिटी प्रीमियम हो या फिर फ्रेश इशू की बात कह दी गई है। बायबैक के प्रोविजन कंपनीज एक्ट में क्या क्या है वही चल रहा है। मेथड क्या होगा सर बायबैक करने का, कैसे बायबैक करोगे, कहां से बायबैक करोगे? सर आप एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर से बायबैक करोगे, ओपन मार्केट से बायबैक कर सकते हो, buyback purchase security from employee से बायबैक कर सकते हो। यानी आपके शेयर तो तीन ही जगह होंगे ना, या तो शेयर मार्केट के अंदर ट्रेड हो रहे होंगे, या फिर आपके खुद जो जानने वाले हैं उनके पास शेयर होगा, या एम्प्लॉय के पास होगा, उन सभी में से किसी से बायबैक कर सकते हो। तो ये क्या है हमारा मेथड्स, कैसे बायबैक करोगे, ठीक है। तीन पॉइंट यहां था। ये दोबारा आ गया सर, ये दोबारा आ गया, इसको भी हटा देते हैं। स्लाइड खामा खा बढ़ गया, लगता है कोई स्लाइड मैंने छोड़ तो नहीं दिया, रिपीट कर कर दिया मैंने। चलो आइए सर, बायबैक प्रोविजन में आगे चौथा पॉइंट, कंप्लीशन ऑफ बायबैक। जैसे बायबैक होगा, कंप्लीशन मस्ट बी 12 महीने के अंदर आपको बायबैक कंप्लीट कर लेना चाहिए। ऐसा नहीं कि स्पेशल रेजोल्यूशन सब कुछ हो गया और दो साल बाद बोलते हो हमने एसआर पास किया था और बायबैक करने दो, कंपनी बोलेगी अब दोबारा से सारी चीजें आप करो, ऐसा नहीं होगा। आपको स्पेशल रेजोल्यूशन जब पास किया था, board of director resolution pass किया था, उससे एक साल के अंदर आपका बायबैक हो जाना चाहिए। आपको याद रहना चाहिए कितने टाइम बाद, एक साल के अंदर। हाईलाइटर यूज करके देखें कि कैसा रहता है। एह, बेकार है ये तो। चलो फिर से दोबारा स्लाइड आ गया। ओ माय गॉड, लगता है मैंने बहुत बार रिपीट कर दिया। रात को लेट नाइट नोट्स बनाने से ऐसे ही होता है भाई।
आगे कहता है एक्सटिंग्विश द सिक्योरिटी, मतलब सिक्योरिटी को पूरी तरीके से खत्म कर देना, मतलब जो आपके पास शेयर सर्टिफिकेट आए उसको फाड़ के जला देना और उससे डिस्ट्रॉयड कर देना, एक्सटिंग्विश का मतलब होता है। द कंपनी कितने दिन में सर, जब बायबैक किया उसके सात दिनों के अंदर ये सारे शेयर्स को आपको खत्म कर देना होगा जला के, ठीक है। Further issue of security, sir where the company complete buyback its share other specific security it shall not make further issue same kind of shares, कब तक, with in a period six month. अच्छा मैंने एक साल बोल दिया था, अब छह महीने कर दिए गए हैं, छह महीने तक नहीं कर सकते, लेकिन बोनस कर सकते हो, इसॉप कर सकते हो, स्वेट इक्विटी कर सकते हो, यहाँ पे वारंट्स कर सकते हो, स्टॉक ऑप्शन, तो वही बातें यहाँ पे लिखी हुई है। तो चलिए sir, registrar of the buyback, मतलब रजिस्टर, जैसे ही बायबैक कंप्लीट होता है द कंपनी किसको इंटीमेट कर देगा, आरओसी को इंटीमेट कर देगा। The company required to maintain a registrar security bought consideration paid security buyback the date of cancellation of security date existing physically destroyed, वो सारी बातें रजिस्टर कर देगा। आरओसी के पास फाइलिंग रिटर्न करेगा और सेबी है तो भैया सेबी के पास भी कर देगा। कब कर देगा, तीस दिनों के अंदर कर देगा। कहता है company shall after the completion of the buyback file the registration to the SEBI only of registered in case of the listed और रिटर्न कंटेंट प्रिस्क्राइब पर्टिकुलर बायबैक, तीस दिन के अंदर सेबी को बता दो। तो साहब ये बायबैक का क्या होता है, डिफॉल्ट करने पे क्या प्रोविजन है। साहब डिफॉल्ट का मतलब आपने नहीं कंपनी की बात मानी, तो यहाँ पे प्रोविजन जब भी होगा ना तो वहाँ पे सिर्फ और सिर्फ आपको फाइन याद रखना है। A company make any default complying with the provision of the section जो हमारा 68 में गिवन है, any security exchange board of India, कितने हैं, नॉट लेस देन एक लाख का fine, but it may be extended to three lakh, और इसको तीन लाख रुपए किया जा सकता है। Every officer of the company who is default, ये तो कंपनी पे फाइन था, और अगर कोई ऑफिसर इसके लिए जानबूझ के है उसको पनिशेबल फाइन किया जाएगा, नॉट लेस देन आपका वन लाख, उसके पार एक रुपए लगेगा, it may be three lakh, उसके ऊपर भी लगेगा। यानी जब फाइन लगाने की बारी आती है तो दो लोगों पे लगता है, कंपनी पे भी फाइन लगता है और उसके मेंबर्स पे भी लगता है जो इसके डिफॉल्ट हुए हैं, जो इसके डिफॉल्ट हुए हैं। तो सर ये था पूरा का पूरा हमारा बायबैक। तो बायबैक होपफुली आपको समझ में आया होगा। मैं कहना चाहूंगा आप वीडियो देख ही रहे हो तो आपको वीडियो थोड़ा सा भी आपको वीडियो के अंदर, जैसे कि मैं यूट्यूब पे भी डाल रहा हूँ और क्लास में भी करा रहा हूँ, तो अगर मेरे लेक्चर्स आपको समझ में आ रहे हैं, अच्छे लग रहे हैं, तो प्लीज़ अपने दोस्तों को भी बताइए, क्योंकि उससे हमें हेल्प मिलेगी। मैं सीधा बोलता हूँ कि हमें अपने आप को ग्रो करने में हेल्प मिलेगी, और जितना ज़्यादा हम ग्रो कर पाएंगे उतने अच्छे हम लोगों को अपने साथ जोड़ पाएंगे और भी सब्जेक्ट्स आपके साथ लेके आ पाएंगे। जितने भी थ्योरी है, मेरा सपना है कि पूरे सब्जेक्ट करें। और चैनल को भी लाइक शेयर सब्सक्राइब करिए, ताकि आने वाले फ्यूचर में आपको तो अच्छा कंटेंट मिले और फ्यूचर में बच्चों को भी जो आपके जूनियर हैं उनको भी अच्छा कंटेंट मिलता रहे, ठीक है ना। तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब फटाफट से कर लेना है। चलिए सर अगला है नेक्स्ट कॉन्सेप्ट। ओहो कितना आसान कॉन्सेप्ट, क्या बात हो गई sir. Security premium section 52। Sir security premium कहां कहां यूज हो सकता है? सर सिक्योरिटी प्रीमियम क्या लिखा है? ए बी सी डी और ई, टोटल 5 पॉइंट। और ये अकाउंट्स में पढ़ा हुआ है, अकाउंट्स में भी इसका थ्योरी आएगा, बायबैक का भी अकाउंट्स में थ्योरी आएगा, इसका भी आएगा। सर कहां कहां हो सकता है? नंबर 1 देखो कंपनी क्या कह सक-, कर सकता है कंपनी, आ, यहाँ पे मैं बोनस पेड मैं अंडरलाइन कर देता हूँ, फुल्ली पेड बोनस के लिए सिक्योरिटी प्रीमियम बोनस वाले चैप्टर में आपने करा है बोनस पेड में, ठीक है। इसे व्हाइट कर दें क्या, ज्यादा चमकेगा? नहीं व्हाइट तो नहीं दिख रहा था, यही ठीक है, येलो येलो डट्टी फेलो, ठीक है। इसके बाद आपके प्रिलिमिनरी एक्सपेंस को राइट ऑफ करने के लिए, कंपनी स्टार्ट होने से पहले जो खर्चे हुए थे उसको राइट ऑफ करने के लिए, इसके, इसके बाद अगला पॉइंट, दो पॉइंट हो गए ना, एक तो बोनस शेयर, एक प्रिलिमिनरी एक्सपेंस राइट ऑफ करने के लिए। इसके बाद कमीशन, जो अंडरराइटर का कमीशन होता है, discount allowed issue of debenture, उसको राइट ऑफ करने के लिए। इसके बाद premium payable on redemption of any redeemable preference share के प्रीमियम को पेड करने के लिए। इसके बाद साहब security under section 68 for the purpose of own share, अपने शेयर्स को खरीदने के लिए भी इसका इस्तेमाल हो सकता है। लेकिन डिबेंचर के केस में देखना, यहां पे ध्यान देना, any providing the premium payable of the redemption of any redeemable preference share और एनी डिबेंचर, डिबेंचर जो रिडीम करोगे उसके प्रेफरेंस शेयर, उसके प्रीमियम को डिबेंचर रिडीम करने के लिए डीआरआर या सीआरआर के लिए यूज नहीं होगा, उसके प्रीमियम को पेड करने के लिए इस्तेमाल हो सकता है। और अगला पॉइंट क्या देता है कि फॉर परचेज अपने बायबैक, यानी ऑन शेयर का मतलब यह है बीबी। तो फटाफट 5 पॉइंट बोलिए। एक तो भाई बोनस इशू करने के लिए, एक बायबैक करने के लिए, प्रिलिमिनरी एक्सपेंस को राइट ऑफ करने के लिए, प्रेफरेंस शेयर होल्डर के प्रीमियम को पेमेंट करने के लिए, अंडरराइटर के कमीशन को करने के लिए, ठीक है। ये था हमारा 68, पढ़ लीजिएगा, बहुत पहले से हम करते हैं। येलो अब 63 आ गया। सर 53 में क्या बात करता है? सर कहता है डिस्काउंट, डिस्काउंट 53 में बोलता है भैया आप शेयर को डिस्काउंट पे इशू नहीं कर सकते। पहले 1956 में था, 1956 में इसका सेक्शन जो था आपका, जहां पे हम सेक्शन 77, 76 था जहां पे हम डिस्काउंट पे, तो उसकी बात ही नहीं करते। उसके बाद 2013 में बोला कि कंपनी अपने शेयर को डिस्काउंट में इशू ही नहीं कर सकती सर। इसका मतलब, लेकिन यहां पे भी एक्सेप्शन है, आप इसॉप कर सकते हो और आप स्वेट इक्विटी डिस्काउंट पे कर सकते हो, बाकी कोई भी शेयर डिस्काउंट पे इशू नहीं हो सकता। तो वही बातें बताई गया है। क्या the security premium can be apply by, कहता है the security as premium account may be apply by the company towards the issue of unlisted share member.
नहीं भाई ये ना हेडिंग थोड़ा सा गलत हो गया और ये गलत हो गया, ये गलत हो गया स्लाइड, हाँ ये वाला ठीक है, चलो इसको भी कर दें डिलीट, चलिए ठीक है इसको डिलीट कर दिया। आइए अब, अब सर हमारा प्रोविजन, अ, मतलब कि प्रोहि-, प्रोहिबिटेड है कि भाई शेयर्स को डिस्काउंट पे सेक्शन 53 मना करता है, कहता है any share issue by a company discount shall be void except the following. मतलब शेयर इशू कर दिया तो वॉइड होगा भैया, ये शेयर माना ही नहीं जाएगा, लेकिन कुछ फॉलोइंग कौन सा, a company can be issue at discount creditor convertible shares, आपको क्रेडिटर को कर सकते हो, कन्वर्टेबल शेयर्स कर सकते हो, और resolution of debt restricted to the as per guidelines जो आरबीआई का है। Any other issue except sweat equity share under section 54 और इसॉप भी इसके अंदर है, डिस्काउंट प्राइस पे इसको इशू किया जा सकता है, डिस्काउंट प्राइस पे इसको इशू किया जा सकता है। तो आपके जो भी बायबैक थे, बायबैक को हमेशा किस पे किया जा सकता है, अ, डिस्काउंट पे आपके इक्विटी शेयर को कभी भी इशू नहीं किया जा सकता, लेकिन कुछ एक्सेप्शन केस है। अगर चाहता है सेबी, सेबी के अकॉर्डिंग अगर देखा जाए कि आपको अपने क्रेडिटर को या फिर आप फुल्ली कन्वर्टेबल शेयर है तो उसको डिस्काउंट पे इशू कर सकते हो। और आप स्वेट इक्विटी, यहाँ पे ईसॉप का डिस्कशन नहीं है, मैं लिख देता हूँ ईसॉप को भी डिस्काउंट पे इशू किया जा सकता है।